नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब अगर महराश्च की सांस्कृतिक राजधानी पूरे में आप मकान खरीदना चाहते हैं तो आज का जो ये वीडियो है या आपके लिए काफी उप्योगी रहने वाला है आज हम आपको बताएंगे कि महारा पूरे लोट्री के बारे में सब कुछ पूरे हाउजिंग एन एरिया डेवलप्मेंट बोर्ड महारा का ही एक शित्रिय कार्याल है और ये पूरे और इसके आसपास के लाके जैसे की पिमपरी चिंचवार, शोलापुर, इसके लावा कोलापुर में सस्ते मकानों को लोट्री सिस्टम के जरिया बेचता है पूरे महारा लॉर्टरी में भाग लेने के लिए आपको Ernest Money Deposit यानि के Registration Fees जमा करना पड़ेगा और इसके साथ की Application Fees प्लस GST भी पे करना पड़ेगा Registration Fees मकान के आकार, प्रकार और Income Group के हिसाब से बदल जाती है लेकिन application Fees जो होती है वो एक ही रहती है उदारण के तौर पर अभी हाल ही एक lottery scheme में EWS यानि की economically weaker section के व्यक्ति को जुसकी मासिकाय 25,000 से भी कम है उसको 5,000 रुपए की registration fees के साथ application fees प्लस GST के तौर पर पे करना पड़ा वहीं LIG work के व्यक्ति जुसकी पारिवारिक मासिकाय 25,000 से 50,000 के बीच में है उसको 10,000 रुपए registration fees साथ में application fees और प्लस GST के तौर पर जमा करने पड़ेगे MIG work के व्यक्ति जुसकी मासिकाय 50,000 से लेकर 75,000 के बीच में है उसको 15,000 रुपए प्लस application fees प्लस GST पे करना पड़ेगा और इसी तरह HIG work जुनकी मासिकाय 75,000 रुपए या इससे उपर है उन्हें 20,000 प्लस application fees प्लस GST जमा करके लॉट्री में भाग लेना पड़ेगा अगर आपका नाम winners के list में नहीं है तो आपको registration fees वापस कर दी जाएगी हलाकि आपकी application fees जो है वो यहां refund नहीं होने वाली है lottery scheme को चेक करने के लिए आपको पूरे महाड़ा की website के home page पर जाना पड़ेगा और आपको view all schemes टाप को click करना पड़ेगा इस site पर उपलब सारी schemes की जानकारी आपको पता लग जाएगी इस scheme के बारे में विस्स जानकारी मिलेगी मसलन जैसे scheme code, scheme का नाम, मकान के कितनी unit सुपलब्ध है कौन से I.O. work के लिए है, कौन-कौन इसमें भाग ले सकता है property का built-up और corporate area, property का कीमत, property के rara registration का ID नंबर जैसी सारी जानकारीया मिल जाएगी इस site पर आपको और भी जानकारीया मिलेंगी किसी भी property के बारे में आपको जानकारी मिल सकती है जैसे कि property के picture, उसका floor plan, property से मिलने वाली सुवधाई, property की location का google map और बहुत कुछ जानकारीया जो आपके काम आ सकती है इन जानकारीयों के जरीया आप अपने लिए मकान चुन सकते हैं और पूरे महाणा लोट्री के लिए apply भी कर सकते हैं पूरे महाणा लोट्री में पातरता के लिए आपको 18 साल से जादा उमर का होना जरूरी है और आपके पास domicile certificate और pancard भी होना चाहिए अब आपको बता दें कि पूरे महाणा लोट्री ने भाग लेने के लिए कौन-कौन से डॉकुमेंट्स के जरूरत पड़ी है इनकम प्रूफ सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर कार्ड, कैंसल श्यक या पास्बुक, पास्पोर्ट, साइट्स, फोटोग्राफ, मोबाइल नंबर, जोकी वाट्सप नंबर भी हो इसके लावा इमेल आईडी, ये सारे डॉकुमेंट्स आपके पास होने चाहिए, पूने महाडा लॉट्री के लिए अप्लाई करने के लिए आपको इंग्लेश या फिर मराथी भाषा में भर सकते हैं, सबसे पहले वेबसाइट पर रिजिस्टिशन करना होगा और उसके लिए ये अपको यूजर नेम क्रियेट करना होगा, साथी कुछ जरूरी बेसिक जानकारियां होगी, जैसे कि महीने की आय कितनी है, बैंक खाते की जा पड़ेगा और एकनॉलेशमेंट प्रिंट करना पड़ेगा, जब एक बार पूरे महाड़ा आपका फोटो आइटिफिकेशन एप्रूफ कर देगा, तो लोटरी पेश पर अप्लाई का बटन अक्टिव हो जाएगा, और उसके बाद आप कोई भी स्केम चुनकर अप्लाई पता रहा हूं, 9869-98800, कुछ और नमबर भी है, 022-2659-2692, एक और नमबर है, 022-2659-2693, यहाँ पर आपको सारी जानकारे मिल जाएंगी, आप चाहें तो फोन मिला कर चलन सकते हैं, तो अब तक आप यह समझ गया होंगे कि पूरे महाड़ा लोट्री के लिए कैसे अप्ला पाईजित करता है, इसकी तारीक समय स्थान पूरे महाड़ा लोट्री के वेबसाइट से पता लेंगी, लोट्री के रिजल्ट्स वेबसाइट टे पब्लिश के जाएंगे, और दोनों विनर्स या फिर वेट लिस्स जो है, वो वेबसाइट पर मिल जाएगे, अगर आपका For more such videos, subscribe to Housing.com's YouTube channel and hit the bell icon.